रिष्टे अंकुरित होते हैं प्रेम से, जिंदा राते हैं समवाद से, महसूस होते हैं समवेदनाओं से, और जिये जाते हैं दिल से, अजीब तमासा है मिट्टी के बने लोगों का, बेवफाई करो तो रोते हैं और वफा करो तो रुलाते हैं, कुछ रिष्टे किराय के मकान जैसे होते हैं, कितना भी सजालो कभी अपने नहीं होते दोबारा गर्म की हुई चाय और समझावता किया हुआ रिष्टा दोनों में पहले जैसी मिठास नहीं आती अहसास बदल जाते हैं, बस और कुछ नहीं, वरना मुहबबत और नफरत एक ही दिल से होती है जरासी वक्त ने करवट क्या ली, गैर की लाइन में सब से आगे अपनों को पाया हमने किसी को नजरों में ना बसाओ, क्योंकि नजरों में सिर्फ सपने बसते हैं, बसाना ही है तो दिल में बसाओ, क्योंकि दिल में सिर्फ अपने बसते हैं जब आपको किसी के साथ उम्र भर रिष्टा निभाना हो तो अपने दिल में एक कब्रिस्तान बना लो जहां आप उसकी गलतियों को दबना सको एक बात हमेशा याद रखो इसी के सामने गिरगिराने से नो तो इज्जत मिलती है और नो ही महबबत अगर इतनी ही नफरत है मुझसे तो आज ही ऐसी दुआ करो कि तुमारी दुआ भी पूरी हो जाए और मेरी जिन्दगी भी कैसे करूं मैं साबित कि तुम याद बहुत आते हो एसास तुम समझते नहीं और अदायव हमें आती नहीं अपसोस होता है उस पल जब अपनी पसंद कोई और चुरा लेता है क्वाब हम देखते हैं और हकीकत कोई और मना लेता है साथ छोरने वालों को तो बस एक बहाना चाहिए वरना निभाने वाले तो मौत के दरवाजे तक साथ नहीं छोरते कभी भी दूसरों के बाते सुनकर अपने रिष्टे को खत्म मत कड़िये रिष्टे अपने होते हैं दूसरों के नहीं लड़िये रूठिये पर बाते बंद नो कीजिये बातों से अक्सर उलजने सुलज जाती है गुम होते हैं सब बंद होती है जुवान संबंद की दोर ऐसे में और उलज जाती है वक्त तो रेत है हिसलता ही जाएगा जीवन एक काड़वा है चलता ही जाएगा मिलेंगे कुछ खास इस रिस्टे के दर्मिया थाम लेना उन्हें वरना कोई लोट के न आएगा सीशा और रिस्टा दोनों ही बड़े नाजुक होते हैं दोनों में सिर्फ एक ही फरक है सीशा गलती से तूट जाता है और रिस्टा गलत फामी से संका का कोई इलाज नहीं चरित्र का कोई प्रमान नहीं मौन से अच्छा कोई साधन नहीं और सब्द से तीका कोई बान नहीं दर्द उस खंजर से नहीं हुआ जो मेरी पीठ में लगा दर्द तब हुआ जब मैंने खंजर वाले हातों को देखा लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किस हाल में हो सबको बस यहीं चाहिए कि आप उनकी प्रोब्लम को तुरंद सल्ब करें हम ने ये वहम पाल रखा है इस सारा काड़वा मैंने ही समाल रखा है उदासी यानि अतीत में मन तनाव यानि भविश्य में मन सांती यानि वर्तमान में मन धनिवाद से होता कुछ भी नहीं पर मिलता बहूत कुछ है यह आशू भी एक परेसाणी है भुष्य और गम दोनों की निसानी है समझने वाले के लिए अनमोल है और ना समझने वाले के लिए सिर्प पानी है रिष्टा जब आशू पोचने के बजाए आशू देने वाला हो जाए तो समझ लेना कि उस रिष्टे ने अपनी उम्र पूरी कर ली है ये इनसानी फित्रत है बुडाई की तरफ इनसान दौर कर चला जाता है जबकि अच्छाई की तरफ उसे घसीट कर लाना पड़ता है ना समझें कमजोर लोग बदला लेते हैं मजबूत लोग माप कर देते हैं और अकलमंद लोग नजर अंदाज कर देते हैं उड़े की चाहत में इनसान बहुत कुछ खोता है भूल जाता है कि आदा चांद भी खूबसूरत होता है उम्र से सम्मान जरूर मिलता है पर आदर तो केवल ब्यवहार से ही मिलेगा किसी को कभी दुख मत देना क्योंकि दी हुई चीज एक दिन हजार गुनी होकर लोटती है आप हमेशा इतने छोते बनिये कि हर व्यक्ति आपके पास बैठ सकें और इतने बड़े बनिये कि जब आप उठें तो कोई बैठा नौरा सकें ख घरस्ति चीज सलाह एक मांगो हजारो मिलती है और दुनिया की सबसे मांगी चीज सह्योग हजारों से मांगो तब जाकर एक से मिलती है सुंदरता की कमी को अच्छा स्वभाब कर सकता है लेकिन स्वभाब की कमी को सुन्दर्ता से पूरा नहीं किया जा सकता कोई हमारा विश्वास तोड़े तो उसका भी धन्यवाद करे वह हमें सिखाते हैं कि विश्वास बहुत सोच समझ करना चाहिए यदी पड़ी स्थीतियों पर आपकी पकड मजबूत है तो जहर उगलने वाले भी आपका कुछ नही ही मज़ा है लोग रूडाना नहीं चोड़ते और हम मुसकराना नहीं चोड़ते रधा ढ्isetी कि है नंब्रत मलत देति है और योग्यत्य अस्थान देती है और यह तीनों मिल जाए तो व्यक्ति को हर जगह समान देती है